हेलो एवरीवन, ये वीडियो Robert Lynd के एक famous essay the money box के बारे में है। Robert Lynd का पूरा नाम Robert Wilson Lynd था और ये एक आयरिश राइटर, essayist, socialist और poetry के एडिटर थे। साथ ही साथ ये एक रिमार्केबल फिगर थे Irish Literary Revival, जिसे कि Celtic Twilight भी कहा जाता है, जो कि आयरलैंड में हुआ लेट नाइनटीन सेंचुरी और अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी के बीच में। Irish Literary Revival में Irish ancient literature, tradition, culture, fairy tales को सपोर्ट किया गया, उसको फिर से रिवाइव किया गया। और इसी पीरियड में जो आयरलैंड का जो नेशनल थिएटर है, जिसे एबे थिएटर भी कहा जाता है, उसे उसका फाउंडेशन किया गया। इस एरा में खास करके Irish Literary Revival में डब्ल्यू बी एच का एक सिग्निफिकेंट रोल रहा है। वो भी एक आयरिश राइटर थे, पोइट थे, एक फेमस आयरिश राइटर और पोइट थे। Robert Lynd का ये जो एसे है the money box, एक फेमस एसे है और इस एसे में हम लोग देखते हैं किस टाइप से लिंड ने एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू दिया है रिगार्डिंग money-box, जिसे हम लोग gullak या piggy bank भी कहते हैं। The idea of writing this essay seems coming out to see one of his niece money box which can be seen in the beginning of the essay. So जब इससे स्टार्ट होता है उसमें हम लोग देखते हैं किस टाइप से Robert Lynd अपने एक नीस के बारे में बात करते हैं जिसके हाथ में एक money-box है। His niece brings money box from a Christmas tree at a party. तो उसकी जो नीस है वो एक पार्टी में जाती है क्रिसमस ईव पे और वहाँ क्रिसमस ट्री से उसे एक money-box मिलता है और उसे लेकर के जब घर आती है उसको उस, उसको देख करके Robert Lynd ये सब बात उस एसे में लिखते हैं। In European countries different types of gift like chocolates, playing tools, money boxes etcetera are hang in a Christmas tree to make children happy. So European countries में क्या होता है, क्रिसमस ईव पे डिफरेंट टाइप के गिफ्ट्स जैसे कि chocolates, playing tools, money box, ये सब क्रिसमस ट्री पे लटकाए जाते हैं और जिसे देख करके बच्चे काफ़ी खुश होते हैं। Children become glad to get the money boxes. और जो बच्चे हैं वो चाहते हैं कि, कि जो एज ए गिफ्ट उनको money-box मिले और वो खुशी खुशी उसे लेकर के घर चले आते हैं। And children start dropping coins and shaking it vigorously, and they also try to out the money through screwdrivers or other thing according to their needs. So बच्चे जब money-box लेकर के उनको कोई भी money-box जब उनको मिलता है तो क्या करते हैं, धीरे धीरे कॉइन्स या जो नोट्स वगैरह उसको रख, रखना स्टार्ट कर देते हैं और रखने के बाद वो उसको शेक करते हैं। They also try to out the money through the screwdrivers और other thing according to their, और जब भी उनको लगता है कि ज़रूरत है पैसे का तो वो स्क्रू ड्राइवर्स या अदर थिंग से वो उस पैसे को निकालना स्टार्ट कर देते हैं। Sometimes they break the money box to, कभी कभी बच्चे उस जो money-box है जिसमें वो अपना मनी सेव करते हैं उसको कभी कभी तोड़ भी देते हैं। So according to the essayist, the purpose of giving money box to the children is to save money and to make them aware about the proverbs many a mickle makes a muckle. So जो पर्पस है किसी बच्चे को money-box देने का वो क्या है कि पैसे को सेव करना, ये मेन पर्पस है। साथ ही साथ उनको ये सिखाना कि many a mickle makes a muckle, which means lots of small amounts put together becomes a large amount. मतलब छोटे छोटे पैसे को जमा करें तो बहुत बड़ा अमाउंट बन जाता है। सो, ये पर्पस है। कोई भी पेरेंट्स अपने बच्चे को जब मनी बॉक्स देते हैं तो उसके पीछे यही है कि बच्चे को जो सेविंग का हैबिट है उसको डेवलप करना, साथ ही साथ उनको इस बात का रियलाइज करवाना कि धीरे धीरे छोटा छोटा अमाउंट एक बड़ा अमाउंट के रूप में चेंज हो जाता है। But this is point of view regarding the money box is different from a general point of view. लेकिन यहाँ रॉबर्ट लिंड अपना एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं। He says that stomach is human, sensitive and warm. तो यहाँ जो स्टोमक का बात वो कर रहे हैं उसका मतलब है कि हमारा नीड, तो हमारा जो नीड है वो ह्यूमन है, वो सेंसिटिव है और वार्म है। एंड the pocket, और यहाँ जब वो पैकेट पॉकेट का बात करें which means कि जो मनी बॉक्स है या पैसा है is inhuman और अनफीलिंग और cold. So it is better that the pocket should serve the stomach. So कह रहे हैं कि जो पॉकेट है which means जो मनी है वो हमारे पेट को सर्व करे than that the stomach should serve the pocket. ये नहीं कि जो हम हम अपने जो जो स्टोमक है which means जो हमारा भूख है उसको हम बिना खाए ही रहे और पैसे को सेव करते रहे, ऐसा। So here stomach represents need while pocket represents money boxes. Only saving money is not important and useful. अब यहाँ essayist कहते हैं कि केवल पैसे को बचाना ही इम्पोर्टेंट uh, और यूजफुल नहीं है। It is useless to sacrifice our happiness to save money. So अगर हम केवल पैसे बचा रहे हैं और अपने जो हैप्पीनेस है उसको सेक्रीफाइस कर रहे हैं तो ये यूजलेस है। Though it make though it may make someone rich but there will be no pleasure at it. हालांकि जो सेविंग का कॉन्सेप्ट है वो किसी को बहुत ज़्यादा धनी बना सकता है, बट एट एंड क्या होगा, कहीं ना कहीं हमारा जो भी प्लेजर था उसको हम खत्म करके ही वहाँ तक पहुँचे हैं। Lynd presents story Miser's Progress. अब इसी एसे में वो एक स्टोरी कहते हैं जिस स्टोरी का नाम है Miser Progress, wherein a grandfather gives money box to his grandson. और उस स्टोरी में यानी माइजर्स प्रोग्रेस में क्या करते हैं, ग्रैंडफादर अपने ग्रैंडसन को एक मनी मनी जो बॉक्स है उसको गिफ्ट करते हैं। The child start dropping coins in it, और बच्चा क्या करता है उसमें जो मनी है उसको ड्रॉप करना स्टार्ट कर देता है। He start saving every small amount to reject the his needs, और वो जितने भी उसके नीड्स है उस सबको रिजेक्ट करते हुए बस पैसे जमा करते जा रहा है। At the age of forty he opens a saving accounts in a bank. और जब वो फोर्टी ईयर्स का हो जाता है वो जो लड़का, then वो क्या करता है बैंक में अपना सेविंग अकाउंट खोल देता है। And he avoids inviting friends, going to cinema, riding taxis and what not. और वो हर चीज़ को अवॉइड करता है जिसमें लगता है कि उसको पैसे खर्च हो रहा है। लाइक कि अपने फ्रेंड्स को इनवाइट करना छोड़ देता है, उसके साथ घूमना फिरना बंद कर देता है, सिनेमा देखना बंद कर देता है, या फिर टैक्सीज वगैरह लेना बंद कर देता है, और वो सब कुछ जिससे उसके पैसे बच जाए।
और जब वो एटी इयर्स का होता है, he had plenty of money, उसके पास ढेरों सारे पैसे हो जाते हैं, but he doesn't know at all how to spend it. But eighty years में ढेरों सारे पैसे हो जाते हैं, लेकिन वो उसे पता नहीं कि इसको कैसे और कहाँ खर्च करना है। And he becomes a monument of self denial, और सेल्फ डेनियल का वो एक मोनुमेंट बन, बन के बस रह जाता है। He concludes his essay with a warning and advice to the parents who gives money box to innocent hands of children. So Robert Lynd lastly अपने जो essay है उसको conclude करते हैं, एक टाइप का वार्निंग भी है और एक टाइप का एडवाइस भी है वैसे पेरेंट्स को जो अपने बच्चे को money box as a gift देते हैं। If they give money boxes as a gift to the children, the parents would accompany it with the tools. तो कहते हैं अगर कोई पेरेंट्स अपने बच्चे को money-box देते हैं तो साथ ही साथ पेरेंट्स को उसके साथ टूल्स भी देना होगा, so that one can get money when one wants. तो जब कभी किसी को ज़रूरत हो पैसे का, वो उसे निकाल सके। मतलब जो पर्पस है उसको क्लियर बच्चे को समझाना बहुत ज़रूरी है कि अकॉर्डिंग टू their need उसको वो निकाल सकते हैं, या पैसे का जो सही जगह पे कैसे वो uh, खर्च करें। टूल्स का मतलब ये हुआ कि बच्चों को ये चीज़ सिखाना बहुत ज़रूरी है कि पैसे का जो कहाँ खर्च करना है, कैसे खर्च करना है, इसका जानकारी भी देना चाहिए अगर आप money-box दे रहे हैं किसी बच्चे को तो। So this was the video regarding Robert Lynd's essay The Money-Box. Hope it will help you in your preparation of exam. Thank you all of you.